दोस्तो अगर आपके फोन में लाइब वॉल्पेपर लगा हुआ है और आप उसको हटाना चाहते हैं, आप simply सा नॉर्मल सा एक वॉल्पेपर लगाना चाहते हैं, तो वो आप कैसे लगाएंगे, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, तो लाइब वॉल्पेपर हट आने के लिए आपको क्या करना है आपको simply चले जाना है अपने फोन की settings में और settings में आपको इस type का interface मिलेगा यहाँ पे आपको नीचे की ओर scroll करना है और यहाँ पे आपको एक wallpaper का option दिखेगा आप इस पे click करिए click करने के बाद आपको इस type का interface मिलेगा या फिर आप क्या कर सकते हैं आप यहाँ से home कर लिजाए आप directly अपने home screen पे अगर tap करेंगे थोड़ी देर तो आपको यहाँ पे यह नीचे एक wallpaper का option मिल जाएगा आप इस पे click करेंगे तो आपके सामने उसी type का interface आजाएगा अब आप आपको यहाँ पे करना क्या है आप side में अपनी profile का option एक दिखेगा आप इस पे click करिए और इस पे click करने के बाद आप wallpapers पे click करिए wallpapers पे click करने के बाद आपके सामने इस type का interface आजाएगा यहाँ पे आपको wallpapers दिखा देगा अब आपको जो भी wallpaper simply लगाना हो आप कोई भ for example हमने यह select कर लिया और यहाँ पे आप apply पर click करिए और set as home screen कर दीजे जैसे ही यहाँ पे आप apply कर देंगे तो आपके में जो है वो live wallpapers हट जाएगा हम दिखा देते हैं आपको आप यहाँ पर देख सकते live wallpaper हट गया अगर वीडियो से help हुई हो तो वीडियो को कर दीजे